करेंगे के लिए हम लोग एक लौग एक लॉजिक कर सकते हैं तो चलिए इसको find करते हैं सबसे पहले हम लोग पहले वाले triangle में देखते हैं जो left में नंबर है 5 और 3 इन दोनों को add कर देते हैं यानि 5 प्लस 3 और इसको multiply कर देते हैं 5 प्लस 4 से तो 5 प्लस 3 होता है 8 और 5 प्लस 4 होता है 9 यानी 8 इंटू 9 72 हो गया उसके बाद दूसरी ट्रेंगल में 7 प्लस 5 12 होता है और इसको multiply कर देंगे 7 प्लस 3 से तो 12 इंटू 10 हो जाएगा 120 जो कि ट्रेंगल के अंदर अब इसी तरह अगर हम तीसरी वाले ट्रेंगल को देखें तो इसमें 6 प्लस 5 यानी 11 हो जाएगा और उसको multiply कर देंगे 6 प्लस 4 10 से यानी 11 इंटू 10 हो जाएगा 110 लेकिन आप देख सकते हैं कि option में 110 कहीं भी नहीं है तो इसका मतलब है यह logic काम नहीं करेगा वैसे भी यह logic जो हमने लगाया था वह बहुत ही अट्पटा सा logic था कोई logical logic नहीं लग रहा था illogical लग रहा था तो अब हम लोग इसको दूसरे logic का यूज करके find करेंगे friends जिस logic का use करके हम लोग इसको solve करने वाले हैं पहले उसको देख लेते हैं करना क्या है add the product of all the three numbers and the sum of the three numbers then the answer you will get is the number inside the triangle मतलब यह है हिंदी में समझे के triangle हर triangle के बाहर तीन-तीन number दिया गया है ठीक है तीनों साइट पे लिखा हुआ find करना है और फिर इन तीनों number का sum find करना है और उस दोनों को add कर देना है तो जो answer होगा वही triangle के अंदर number होगा जैसे पहला triangle में 5 into 3 into 4 होता है 60 और इसमें add कर देना है 5 3 और 4 का sum यानि 12 60 प्लस 12 हो जाता है 72 उसी तरह दूसरा triangle में देखिए 7 into 5 into 3 हो जाता है 105 और 753 का sum होता है 15 तो 105 और 15 हो जाता है 120 ठीक है उसी तरह तीसरा triangle में आई अब 6 into 5 into 4 हो जाता है 120 और 6 5 और 4 का sum होता है 15 तो 120 और 15 को add कर दिए 135 आएगा जो कि हमारे options में given है option C है तो option C right answer हो जाएगा I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा वीडियो कर लाइक कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन दबा दें ताके आपको इसी तरह की interesting वीडियो का notification मिलता रह थाएगा वच्छाइब कर देंग थाएगा